हेलो एवरीवन, मैं निधि और आज हम बना रहे हैं गणपति प्रिय मोदक। क्योंकि गणेश उत्सव आ रहा है इसलिए हम उनके प्रिय मोदक उनके प्रसाद के रूप में बना रहे हैं, जिसे मैंने बहुत ही इजी तरीके से बनाया है और आप भी इन्हें बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने मावा लिया है। जो मावा मैंने बनाया था घर पे, उसमें जो पिस्ता होता है वो मावा बनाते वक्त ही ऐड कर दिया था और ये 200 ग्राम के करीब मैंने मावा लिया है और 150 ग्राम के करीब मैंने बूरा ली है और थोड़े से मखानों को मैंने ड्राई रोस्ट करके उनका बारीक पाउडर तैयार कर लिया था। थोड़े से बादाम मैंने बारीक काट लिए थे और डेकोरेशन के लिए मैंने रोज फ्लावर को लिया है। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें मावे को निकाल लेंगे, क्योंकि हमें जो मिक्सचर है वो उसका तैयार करना है। मोदक बनाना वैसे बहुत ही आसान है, उसके लिए आप विभिन्न तरीके से मोदक बना सकते हैं। मैंने आज बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से आ, मोदक बनाए हैं जो बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। आप इन्हें कभी भी बना सकते हैं। तो इसमें मैंने अपने बूरा और जो मखानों का मैंने पाउडर तैयार किया है वो ऐड कर लिया है और हम इसे इस तरह से मिक्स करेंगे जैसे कि हम आटा बना रहे हों, क्योंकि जब हम मोदक बनाते हैं तो मोदक के मोल्ड में जब हम इसे रखते हैं तो हमारा जो इसका बैटर है वो इसी प्रकार से होना चाहिए। उससे जो हमारा मोदक है वो बहुत ही बढ़िया और अच्छा बनकर तैयार होता है और उसकी जो अच्छी परफेक्शन आती है मोदक में वो बहुत ही अच्छे से उभर कर आती है। तो इसीलिए हम इस बैटर को बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को फुल वॉच करें। देखिए मैंने इस तरीके से अपना जो बैटर है वो मिक्स कर लिया है और मैं बीच-बीच में देख रही हूँ कि जो मेरा बैटर है वो इस लायक तैयार हो गया है कि वो मोदक मोल्ड में इजीली आ जाए। तो आप बीच-बीच में इसे देखते रहें कि वो रेडी है मोदक मोल्ड में आने के लिए। देखिए इस प्रकार से आप देखेंगे जैसे हम लड्डू तैयार करते हैं ना, उस लड्डू की तरह ही हम इसको बीच-बीच में चेक करेंगे। जब ये हमारा बैटर तैयार हो जाएगा तो हम अपने मोदक बनाने स्टार्ट करेंगे। मोदक जो है गणपति के बहुत ही प्रिय होते हैं और गणेश चतुर्थी के दिन इनका गणपति जी को भोग लगाया जाता है। और क्योंकि हमने देखा है, हमने सुना भी है कि गणपति जी जो है उन्हें मोदक कितने प्रिय हैं। तो देखिए मैंने अपना जो मोदक बनाने का मोल्ड है वो ले लिया है और इसमें मैं अब थोड़ा सा देसी घी लगाऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसमें देसी घी नहीं लगाती हूँ तो मेरा जो मोदक का बैटर है वो उसमें चिपक जाएगा और उसकी जो आ, मतलब बनकर जो वो तैयार होगा वो उसमें उतना अच्छा सा नहीं बनेगा, उतना परफेक्शन नहीं आएगा। तो मैंने पहले उसमें से बैटर लिया और उसे लड्डू की शेप में हाथ से ही किया और उस प्रकार से मैंने अपने मोल्ड में अच्छे से लगाया। आप इसे दबा दबा कर ही लगाइए क्योंकि बीच में से खाली नहीं रहना चाहिए और एकदम से जितना आप इसे अच्छे से भरकर तैयार करेंगे उतना ही अच्छा जो आपका ये मोदक है वो तैयार होगा। एक्स्ट्रा अगर आता है तो उसे बाहर निकाल लीजिए और अच्छे से दबा दबा कर इस मोल्ड में अपना जो बैटर है मोदक बनाने का उसे अच्छे से फिल कीजिए, तभी आपका जो मोदक है वो बहुत ही अच्छे से तैयार होगा और उसमें जो डिज़ाइन आएगा ऊपर से वो भी बहुत ही अच्छे से निखर कर आएगा। देखिए मेरा जो मोदक है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल कितना अच्छे से बना है, कितनी अच्छी लाइनिंग उसके ऊपर आई है, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। जो पिस्ता मैंने मावे के अंदर ही डाल दिया था वो पिस्ता जो है वो अच्छे से उभर कर आ रहा है। जो मखाने मैंने इसमें पीस के डाले थे उनका जो आ, मतलब आटा सा बनाया था वो भी बहुत ही बढ़िया निकल कर आ रहा है। और इस प्रकार से मैंने अपने सारे मोदक जो है वो तैयार कर लिए हैं। और ये मोदक जो है देखने में इतने अच्छे लग रहे थे कि इन्हें देखते बनाते बनाते ही मेरा खाने का मन कर रहा था। और देखिए कितने टेस्टी हैं और कितने <laughs> यम्मी भी लग रहे हैं। और आपका भी इन्हें बनाने का मन करेगा, आप भी इसी तरीके से अपने गणपति के लिए मोदक तैयार कीजिए। और गणपति जी को भी प्रिय है और सभी बच्चों को भी प्रिय हैं। और मैंने इस प्रकार से जो मोदक है वो तैयार कर लिए हैं और अब मैं उनकी प्लेटिंग कर रही हूँ। देखिए मेरी जो, और अब जो मेरे पास मैंने फ्लावर्स इसके डेकोरेशन के लिए थे वो भी मैंने इस पे इस तरीके से लगा दिए हैं। आप इन फ्लावर्स की जगह कुछ भी लगा सकते हैं, केसर भी लगा सकते हैं, कुछ और भी लगा सकते हैं, जो भी आपका मन है। ज़रूरी नहीं है कि आप फ्लावर्स ही लगाएं। और देखिए मेरा जो डेकोरेशन है वो बिल्कुल तैयार हो गई है, आ, मोदक बिल्कुल तैयार हैं और अब हम इनका भोग लगाएंगे अपने गणपति जी को।
Thank you for watching. Bye bye friends.